दोस्तों, आज की कहानी है जेठानी जी सास ससुर के लिए सुबह का खाना आप बनाना और शाम का खाना मैं बनाऊंगी। दोस्तों, कहानी शुरू करने से पहले अगर हमारे चैनल को subscribe नहीं किया हो तो कर लीजिए, ताकि आपके पास पहुंचे हर रोज नया वीडियो। संध्या का समय हो गया था। आसपास के सभी घरों में लाइट हो गई थी। मिर्जा जी के घर में भी इस समय भगवान की आरती शुरू हो जाती थी। मिर्जा जी और उनकी पत्नी गंगा देवी दोनों अपने पोते पोतियों के साथ मिलकर शाम की आरती बड़े जोश और उमंग से गाते। पर आज की शाम रोज के जैसी नहीं थी। मिर्जा जी के घर में अभी भी उनके दोनों बेटे और बहुओं की लड़ने झगड़ने की आवाज़ आ रही थी। मिर्जा जी अपनी पत्नी के साथ घर के एक कोने में चुपचाप सिमटे हुए बैठे थे। आज मिर्जा जी के घर का बंटवारा हुआ था। दोनों बेटों ने साफ साफ कह दिया था कि अब वो साथ में गुजारा नहीं कर सकते, उन दोनों को घर का अलग अलग हिस्सा दे दिया जाए। मिर्जा जी ने परिवार को बांधे रखने की बहुत कोशिश की, पर दोनों बेटे और दोनों बहुओं को अब अपना सब कुछ अलग अलग चाहिए था। रोज रोज के झगड़ों से तंग आकर आखिर मिर्जा जी ने अपना फैसला सुना दिया और दोनों को घर का अलग अलग हिस्सा दे दिया। पर फिर भी मिर्जा जी के दोनों बेटे घर के अपने मनपसंद हिस्से को लेने के लिए लड़ रहे थे। दोनों को एक दूसरे का हिस्सा ज़्यादा अच्छा लग रहा था। मिर्जा जी ने ये फैसला दोनों के ऊपर छोड़ दिया था कि तुम दोनों को जो जो हिस्सा पसंद है वो रख लो, दोनों भाई प्यार और समझदारी से अपना ये निर्णय ले लो। पर अभी शाम से रात होने को आई थी। दोनों भाइयों की बहस खत्म नहीं हुई थी। घर की हर एक चीज पर दोनों अपना हक मान रहे थे। घर की हर एक चीज का मुहाना कर रहे थे। पड़ोस के घर से आ रही आरती के सवर से गीता देवी जी के हाथ अपने भगवान के सामने जुड़ गए। आज भगवान भी गीता देवी को उदास लग रहे थे, क्योंकि घर में मंदिर सिर्फ एक था। दोनों भाई उस मंदिर के लिए भी लड़ पड़े। गीता देवी का सुंदर नक्काशी का बना हुआ मंदिर दोनों भाई अपने हिस्से में लेना चाहते थे। गीता देवी से रहा नहीं गया, वो मंदिर में दीपक जलाने लगी और अपने बेटों से बोली, अरे बेटा, घर में मंदिर तो एक ही होता है, तुम दोनों इसी मंदिर में पूजा कर लिया करो। तभी दोनों बहू बीच में बोल पड़ी, अरे माँ, जब सब कुछ अलग कर रहे हैं तो फिर मंदिर एक क्यों? हमें तो मंदिर भी अलग अलग चाहिए, हम अपने अपने हिसाब से पूजा करेंगे। तभी मिर्जा जी वहाँ पर आ गए और वह बोले, तुम लोग इस मंदिर के लिए मत लड़ो, ये मंदिर हम दोनों हमारे कमरे में रखेंगे और तुम्हारे हिसाब की पूजा में हमें पता है हमारा कोई नंबर नहीं होगा, इसलिए इसको हमें हमारे कमरे में रखने दो और तुम दोनों अपने लिए अलग अलग मंदिर की व्यवस्था देख लो। मिर्जा जी मंदिर को उठाकर अपने बड़े से कमरे में ले जाने लगे। तभी बड़ा बेटा बोला, अरे बाबूजी आप उस कमरे में मत जाइए, इतने बड़े कमरे में आप दोनों मियाँ बीवी क्या करेंगे, ये कमरा हम दोनों भाइयों ने अपनी अपनी रसोई बनाने के लिए सुन लिया। आप ऐसा कीजिए, वह छोटा सा स्टोर हमने खाली कर दिया है, आज से आप उस कमरे को अपना कमरा बना लीजिए, आप दोनों के लिए छोटा सा कमरा बहुत है। तभी बड़ी बहू बोली, हाँ सही है, वह कमरा थोड़ा साइड में भी है, आपकी पूजा पाठ करने की आवाज़ों से हमें कोई परेशानी नहीं होगी। मिश्रा जी ये बात सुनकर एकदम सुन रह गई। जिस घर की बुनियाद बनाने में उन्होंने अपनी पूरी जिंदगी लगा दी, आज उस घर में एक छोटे से कोने में एक फालतू का पुराना सामान समझकर उनके बेटे उनको उनकी कीमत समझा रहे हैं। गंगा देवी अपने पति की आंखों में आई नमी को देख सुखी थी। उनका दिल जार जार करके रो रहा था। गंगा देवी ने अपने पति की पूरी मेहनत देखी थी इस मकान को खड़ा करने में, रात दिन और वह टाइम करके पैसा जोड़ा और अपने और अपने बच्चों के लिए सुंदर सा घर तैयार करवाया, अपनी कितनी ख्वाहिशों को दफन करके। और आज इस घर के स्वामी कोई घर के पुराने सामान रखने वाले स्टोर में रहने के लिए कहा जा रहा है। गंगा देवी जानती थी अगर वह अपने इस कमरे को नहीं छोड़ेंगे तो बेटे बहू घर में महाभारत लिख लेंगे, आस पड़ोस के सब लोगों को ये महाभारत देखने का मौका मिल जाएगा, घर की इज्जत खराब होगी। मिश्रा जी ने इस घर की इज्जत कमाने के लिए पता नहीं क्या क्या त्याग किया था। इसलिए गंगा देवी ने जल्दी से मिर्जा जी के हाथ पकड़े और उनको अपने नए कमरे में ले गई। आज एकदम कड़क मिर्जा जी चुप से हो गए थे। दोनों चुपचाप एक दूसरे को देखे जा रहे थे। रात के नौ बजने को आए थे। मिर्जा जी रात के आठ बजे से पहले खाना खाते थे, पर आज कहीं खाने का नामो निशान तक नहीं था। गंगा देवी खाने की सुध बुध लेने के लिए रसोई में गई तो देखा दोनों बहुएं अपनी अलग अलग रसोई जमाने में लगी थी। आज दोनों ने खाना बाहर से ऑर्डर कर दिया था। गंगा देवी ने जब कुछ खाने के लिए मांगा तो दोनों एक दूसरे को देखते हुए बोले, अरे हमने सब कुछ चीज़ों को बंटवारा कर लिया पर अभी तक माँ बाबूजी के खाने का बंटवारा नहीं कर पाए, ये हम कैसे भूल गए। बड़ी वाली ने छोटी से कहा, देख सुबह तू खाना बना देना इनके लिए और शाम को मैं बना दूंगी। छोटी वाली बोली, अरे नहीं बड़ी दीदी सुबह आप बनाना, सुबह मेरे ज़्यादा काम रहता। गंगा देवी के सामने दोनों उनके खाने के टाइम को लेकर उलझ पड़ी। गंगा देवी दोनों की बहस सुनकर रसोई से बाहर निकल पड़ी। तभी बड़ी बहू ने पीछे से कहा, अरे माँ जी आप दोनों के खाने के आधे आधे पैसों का बंटवारा कैसे करना है हमको बता देना, मिश्रा जी के कानों में भी ये बात सुन लेगी। गंगा देवी की भीगी आंखों में आज अपने पति को सही समय पर खाना ना खिलाने की मजबूरी साफ दिखाई दे रही थी। दोनों ने पानी पीकर पूरी रात गुजारी। सुबह की चाय का कोई अता पता नहीं था। दोनों बहू उठकर वही बातें करने लगी। बड़ी बोली, देख छोटी, बाबूजी को एकदम पूरे दूध की चाय पीनी होती है तो देख मेरे पास तो अभी इतना दूध है नहीं, ऐसा कर तू बना दे। छोटी वाली बोली, अरे दीदी मैं दूध की चाय बना दूंगी तो मेरा मुन्ना क्या पिएगा, आप ऐसा करो भैया से आधे पैसे ले लो और दूध मंगा कर उनके लिए चाय बना दो। जब बड़े भाई ने छोटे भाई से पैसे मांगे दूध लाने के लिए तो छोटा भाई बोला, अरे भैया आप सुबह सुबह मुझसे पैसे मांगने आ गए, मैं आपको बाबूजी की किस किस चीज़ के पैसे दूंगा, आप अपने पैसे क्यों नहीं देते। दोनों भाई वापस इस बात को लेकर लड़ पड़े। अब ये सब मिर्जा जी के बर्दाश्त के बाहर हो गया था। मिर्जा जी और गंगा देवी दोनों अपने कमरे में से बाहर निकले। मिर्जा जी बोले, बस बंद करो अब दोनों अपनी ओसी हरकतें। अरे पूरी जिंदगी भर तुम्हारा पेट भर सकता हूँ तो अपना पेट भी मैं खुद भर सकता हूँ। अभी तो मेरे कंधों में इतनी ताकत है, बस सुकून चाहिए मुझे जो लगता है अब तुम लोगों के साथ नहीं मिल सकता। ये घर मेरा है, मैं चाहूँ तो तुम लोगों को यहाँ से अभी इसी टाइम निकल सकता हूँ, पर मैं तुम लोगों के जैसे नीचे नहीं गिर सकता। आखिर पिता हूँ, पर ये पिता तो कठोर और फैसला ले सकता है, पर तुम्हारी माँ के लिए तुम नालायक होते हुए भी अभी भी उसके जिगर के टुकड़े।
बने हुए पता नहीं ये कैसी अंधी ममता है, उसने मुझे मना कर दिया तुम लोगों को घर से बाहर निकालने के लिए। हम दोनों पति पत्नी हमारे बस बनाए हुए घर के ऊपरी हिस्से में आराम से अपने हिसाब से रहेंगे और तुम लोगों को सिर्फ ये नीचे का हिस्सा दे रहे हैं, वो भी अपने दिल पर पत्थर रखकर। इस घर को मिर्ज़ा जी का घर समझकर किराएदार के जैसे रहना तुम। अगर तुम लोगों को मेरे इस घर में शांति और सुकून से रहना है तो रहो, वरना इस घर से जा सकते हो। मैं अब और कुछ भी बहस इस घर में नहीं सुनना चाहता। हम दोनों पति पत्नी अपने जिंदगी के बसे हुए दिन सुकून के साथ एक दूसरे के साथ जीना चाहते। अगर हमारे सुकून को तुमने छीना तो हम इस घर से तुम्हें उसी वक्त बेदखल कर देंगे। अरे मेरी बरसों की कमाई हुई इज्जत को इस तरह सारे पड़ोस में जोर जोर से बोलकर नीलाम मत करो, शांति से रहो। अरे हमारे खाने पीने के पैसों के लिए तुम लोग इतनी मगजमारी कर रहे, शर्म से डूब मरो तुम लोग। मिर्ज़ा जी ने अपने कुर्ती की जेब में से एक नोटों की गड्डी निकाली और अपने बेटों के हाथ में देते हुए बोले, ये पैसे रखो अपने पास और जब हम दोनों मियाँ बीवी इस दुनिया में नहीं रहे तो हमारे लिए कफन ले आना और हमारे मरने के बाद के काम कर देना। मैं नहीं चाहता तुम दोनों हमारे मरने के बाद भरे समाज में हमारे कफन के पैसों के लिए भी एक दूसरे से लड़ते रहो और हम उस कफन के इंतजार में लटके रहे। अरे हमारी बरसों की कमाई हुई इज्जत को इस तरह सबके सामने मत उछालना, सबको भरे भ्रम में रहने देना कि मिर्ज़ा जी के बेटे अच्छे, जैसे कि मैं आज तक करता आया हूँ, बस सिर्फ अपनी इज्जत के मोह में बंधा हुआ। पूरे घर में सन्नाटा सा गया था। दोनों बेटे बहू सिर्फ चुपचाप खड़े थे और अब इस घर में रहने के लिए उनको चुप ही रहना पड़ेगा। मिर्ज़ा जी के घर में रहने की कीमत सिर्फ शांति और सुकून है, जो उनको अब हर हाल में निभानी पड़ेगी, वरना इस घर से उनकी छुट्टी।